दोस्तों, आज हम एक ऐसी बाइक के बारे में बात करेंगे और लास्ट में ये डिसाइड करेंगे कि इस बाइक को लेना है कि नहीं लेना है। वैसे हम तो डिसाइड करने वाले कोई नहीं है, क्योंकि ये बाइक अपने आप में बहुत बेहतरीन बाइक है, बहुत गजब का इसका फ़ैन बेस है, लोग इसको बढ़ चढ़ के पसंद करते हैं। नाम है Honda Unicorn 160। स्क्रीन पे आप देख रहे हैं इस बाइक को, जिसका फ़ैन बेस अलग है, लेकिन मेरा काम है कि मैं आपको इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों बताऊं। आज की इस वीडियो में दोनों मैं एक साथ बताऊंगा और लास्ट में हम लोग मिलकर डिसाइड करेंगे इस बाइक को लेनी चाहिए 2024 में या फिर नहीं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले बढ़िया चीज़ों से। पहला पॉइंट है इसका रिफाइंड इंजन। देखिए, इसका जो इंजन है वाकई में बहुत रिफाइंड है। मैंने इसको चलाया है और आप फील भी करेंगे, रिफाइंड इंजन के बाद जो आपको राइडिंग क्वालिटी मिलती है ना, वो कमाल की मिलती है। 160 सीसी सेगमेंट में one of the best engine इसमें आपको मिल जाता है। अगला पॉइंट है pretty good mileage for its class. अगर हम 160 सीसी बाइकों की बात करते हैं तो इसमें जो इसका माइलेज मिलता है 160 सीसी सेगमेंट में, वो बढ़िया है, अच्छा माइलेज है। अब कुछ लोगों को 45 का मिलता है, कुछ लोग 50 का भी निकाल लेते हैं, कुछ लोग 50 के ऊपर तक जाते हैं। देखिए, आपके राइडिंग क्वालिटी पे बहुत ज़्यादा निर्भर करता है, आप इको इको स्पीड में चलाते हैं या फिर स्पोर्ट मोड में चलाते हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा थ्रॉटल का इस्तेमाल करते हैं, कहीं ना कहीं डिपेंड करता है आपके ऊपर। तो ये चीज़ बढ़िया है कि इसमें माइलेज आपको बढ़िया मिलेगा। अगला पॉइंट है good build quality and low maintenance. यकीन मानिए कि अगर आप Honda Unicorn 160 का ध्यान बाकायदा रखते हैं, मतलब हमेशा इसके चैन वगैरह पे लुब्रिकेट करिए, चैन लूप करते रहिए, साथ ही साथ इसको हमेशा धुलते रहिए, साफ़ सफाई रखिए, ज़्यादा ऑफ रोडिंग मत करिए और करते भी हैं तो संभल कर करिए। और ये बहुत सारी छोटे छोटे चीज़ें हैं, अगर आप इनका ध्यान रखते हैं तो यकीनन ये बाइक आपको बहुत कम मेंटेनेंस कॉस्ट मांगेगी आपसे। और दूसरी बात यह है कि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वह इम्प्रेसिव है, मतलब अच्छी बिल्ड क्वालिटी कंपनी देती है, क्योंकि इसमें कोई भी काउल वगैरह बहुत ज़्यादा इस्तेमाल नहीं, फाइबर वगैरह बहुत ज़्यादा इधर उधर ताम झाम कंपनी नहीं देती है। नीट एंड क्लीन, साफ एंड सुथरी बाइक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ ये बात। अगला मैं बताता हूँ कि देखिए, अगर आपको डेली चलना है, डेली तीस चालीस पचास किलोमीटर चलना है, तो उसके लिए आपके लिए बेहतर विकल्प ये हो सकती है। साथ ही साथ आपके घर में फैमिली मेम्बर, जैसे आपकी वाइफ, आपकी आ, आ, आपकी सिस्टर, आपकी मदर, कोई भी हैं, अगर उनको सिंगल साइड पैर करके बैठना है तो आराम से बैठ सकती हैं, क्योंकि इसमें लेडी फुटरेस्ट मिलता है, सारी गार्ड मिल जाता है, ये सब प्री इंस्टॉल रहते हैं, अलग से नहीं लगवाने हैं। तो एक फैमिली बाइक भी ये बन जाती है और लॉन्ग टर्म यानी कि लंबे समय के लिए आपके साथ ये चल सकती है। अगली बाइक, अगली पॉइंट मैं बताता हूँ, no updates but still loving fan base. देखिए, इसमें कोई नए अपडेट्स कंपनी ने नहीं किए हैं, जैसे कि जो मॉडर्न फीचर्स आते हैं ना, fully digital meter console, LED lights, Bluetooth, mobile charging ports, इन तरह के कोई भी अपडेट कंपनी ने इस बाइक में नहीं दिए हैं। लेकिन इसके बाद भी जो इसका एक फ़ैन बेस है उनको कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। वो अभी भी इस बाइक को उतने ही कदर से चाहते हैं जितना पहले चाहते थे। मैंने स्टार्टिंग में इसलिए बोला कि Unicorn 160 का फ़ैन बेस ही अलग है, लोगों को नहीं फ़र्क पड़ता कि इसमें क्या चीज़ें आ रही हैं, क्या चीज़ें जा रही हैं, बस उनको यूनिकॉर्न के नाम से बहुत प्यार है।
अब चलिए मैं अब इसके पॉइंट्स वो कवर करता हूँ जो इसमें बुरे लगते हैं मुझे, जो इसके नेगेटिव पॉइंट्स हैं। पहली चीज़ मैं बताता हूँ, नो रियर डिस्क ब्रेक। हमें विकल्प के तौर पे भी नहीं मिलता है इसमें रियर डिस्क ब्रेक। अब देखिए आगे डिस्क तो मिलता है लेकिन उसकी साइज छोटी है, प्लस जो पीछे है ब्रेक वो ड्रम ब्रेक लगा हुआ है। तो देखिए जो कॉन्फिडेंस आना चाहिए ब्रेकिंग में ना हंड्रेड परसेंट वाला, वो नहीं आ पाता है। ब्रेकिंग इसकी ठीक है, आप मतलब मारेंगे कहीं पे भी रुक जाएंगे, लेकिन कहते हैं ना कि कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है, अगर पीछे भी डिस्क का विकल्प मिल जाता, दोनों ब्रेक एक साथ अप्लाई करते तो फिर एक कमाल का जो है आता कॉन्फिडेंस हमें अंदर से, लेकिन वो चीज़ नहीं आ पाती है। तो कहीं ना कहीं ब्रेकिंग अगर कंपनी थोड़ा सुधार देती तो मज़ा आ जाता। अब अगली चीज़ मैं बता रहा हूँ जो कि ओनर्स हैं जिनके पास Unicorn 160 है, उन्होंने इस चीज़ की शिकायत करी है कि इसको जब हाई आरपीएम पे लेकर जाते हैं तो इसमें वाइब्रेशन फील होता है, मतलब कंपन हाथ में महसूस होता है। अब देखिए वाइब्रेशन ज़्यादातर बाइक्स में देखने को मिलता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन Unicorn 160 में भी वाइब्रेशन आपको मिलेगा, भले इसमें रिफाइंड इंजन आता है। तो ये चीज़ इसका डिसएडवांटेज है। और मैं आपसे जानना चाहूँगा क्या आपके पास Unicorn 160 है, क्या आपको भी वाइब्रेशन फील होता है, बताइएगा कमेंट करके। अगली चीज़ मैं बताता हूँ, quite pricey according to its feature. अब देखिए कंपनी इसमें फीचर के नाम पे तो कुछ नहीं देती है। चलिए मैं इस पॉइंट को अभी थोड़ी देर में कवर करूंगा। अगला पॉइंट बताता हूँ, नो अपडेट्स टिल डेट। अब देखिए इसमें आज की डेट तक भी ना कंपनी ने कोई अपडेट नहीं दिया है। अरे एक मोबाइल चार्जिंग पोर्ट दे देते, ये तो आजकल बेसिक नीड बन चुकी है सबकी, पहली मतलब ज़रूरत बन चुकी है। लोग जब चलते हैं तो फ़ोन और बाइक चलते रहना चाहिए, फ़ोन मतलब बाइक से ज़्यादा उनका फ़ोन ऑन ऑन रहना चाहिए। तो चार्जिंग की सुविधा तो आजकल सौ सीसी बाइकों में मिल रही है, ठीक है। तो ये तो भाई अच्छी बाइक है, लेकिन अभी भी इसमें चार्जिंग पोर्ट नहीं आता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं आती है, फुली डिजिटल मीटर कंसोल नहीं आता है, एलईडी हेडलाइट नहीं आती है। ये जितने भी मॉडर्न फीचर है ना, ये सब अभी इस बाइक में कंपनी ने आज की डेट तक भी अपडेट नहीं दिया है। उनको फ़र्क ही नहीं पड़ता, उनको लग रहा है कि चलो भैया बिक तो रही है हमारी बाइक ना, लोग पसंद तो कर रहे हैं तो करने तो फिर क्या ही अपडेट करें। लेकिन अब मैं बताता हूँ अगला पॉइंट, अगर आप इसमें कोई अपडेट नहीं कर रहे हैं तो भैया कीमत काहे बढ़ा रहे हैं आप बताइए। एक लाख दस हज़ार रुपये इसकी एक्सशोरूम प्राइस है, ऑन रोड ये लगभग पड़ जाएगी आपको एक लाख पैंतीस से एक लाख चालीस हज़ार के बीच में। तो देखिए प्राइस तो एक पैंतीस एक चालीस पहुंच गया है ना, आपने अपडेट तो कोई नहीं दिए हैं, तो ये इसका डिसएडवांटेज है, समझिए इस बात को। कंपनी को कीमत नहीं बढ़ाना चाहिए अगर आप कोई भी अपडेट नहीं दे रहे हैं तो। अब अगली चीज़ मैं बताता हूँ होंडा एस पी वन सिक्सटी। ध्यान रखिएगा कि होंडा एस पी वन सिक्सटी जब से लॉन्च हुई है, कंपनी ने उसके प्रमोशन के नाम पे खूब पैसे खर्च किए हैं, चाहे वो बिग बॉस ओटीटी सीजन हो या फिर कहीं पे भी हो, कमाल के पैसे खर्च किए हैं, हर जगह दिखाने की कोशिश की है कि भैया एस पी वन सिक्सटी उनकी one of the best bike होने वाली है। और भैया अगर आपकी एस पी वन सिक्सटी बिकेगी तो कौन सी बाइक पे प्रभाव पड़ेगा, Unicorn 160 पे, क्योंकि लोग सोचेंगे कि यार Unicorn लेने से बेहतर है कि सेम इंजन लगा हुआ है लेकिन लुक नया मिल जाएगा, आगे बढ़िया हेडलाइट मिल जाएगी, फुली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाएगा, तो यार चलते हैं एसपी की तरफ, क्या ही जाएं इसकी Unicorn की तरफ। तो यार ये तो डिसएडवांटेज है, इस चीज़ का ध्यान तो रखना चाहिए। तो देखिए मैंने आपको पूरे पॉइंट्स कवर कर लिए, पाँच मैंने अच्छे पॉइंट्स बताए और पाँच मैंने बुरे पॉइंट्स बताए। अब हम कवर कर रहे हैं इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि चलिए अब आप ही बताइए, हम भी बताते हैं कि इस बाइक को 2024 में लेना चाहिए या फिर नहीं। तो देखिए, मैं आपको एक चीज़ स्पष्ट रूप से बता दूं, अगर आपको एक साफ़ सुथरी बाइक चाहिए, ज़्यादा ठंड कमंड नहीं चाहिए कि भैया आगे काउल लगा हो, पीछे काउल लगा हो, स्पोर्टी डिज़ाइन हो, एक्रोडायनेमिक लुक हो, पता नहीं क्या क्या देश भर के टेटिम्मे हैं, लो मेंटेनेंस कॉस्ट चाहिए, अच्छा माइलेज चाहिए, डेली चलने के लिए फैमिली बाइक चाहिए, तो फिर आंख बंद करके ले लीजिए। Unicorn 160 बेस्ट बाइक है, नो डाउट, क्योंकि इंजन ही सब कुछ होता है और इंजन इसका बहुत अच्छा है, रिफाइंड इंजन है, लंबे समय तक चलेगा आपके साथ। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है कि भैया हमको नए मॉडर्न फीचर्स भी चाहिए, तो फिर आप एसपी की तरफ जा सकते हैं, एस पी वन सिक्सटी की तरफ, या फिर इसी प्राइस में आपको दूसरी कंपनियों की और भी बाइक्स मिल जाएंगी। तो फिर अगर आपके कोई डाउट हो तो कमेंट करिएगा, या फिर इस बाइक के बारे में कमियां या खूबियां जो आप जानते हैं वो आप कमेंट में हमारे साथ साझा कीजिएगा। मिलूँगा कल फिर से नई वीडियो के साथ, अपना ध्यान रखिएगा।